जनता की सेवा करना ही हमारा धर्म है, हम राजा नहीं जनता के सेवक है। जी हाँ दोस्तों, उप मुख्यमंत्री अजित पवार ने अपनी जन सम्मान यात्रा के दौरान जनता को ये संदेश दिया। नासिक से अजित पवार की जन सम्मान यात्रा की शुरुआत हो चुकी है, जिसको काफ़ी अच्छा समर्थन मिल रहा है। अजित पवार से मिलने बड़ी संख्या में महिलाएं आई, उनको राखी बांधी। फिर स्टूडेंट्स ने अजित पवार से मुलाकात की और जब अजित पवार से पूछा गया कि इस यात्रा का मकसद क्या है, तो उन्होंने बताया कि हम जनता के बीच जाना चाहते हैं, उन तक ये बात पहुंचाना चाहते हैं कि महायुति सरकार ने जनता के लिए क्या-क्या किया है। लोकसभा चुनाव में जो हुआ सो हुआ, लेकिन आने वाला विधानसभा चुनाव है अक्टूबर में, उस चुनाव में जनता हमें फिर से चुने, हम हमारा काम जनता तक पहुंचाए, ये मकसद को लेकर अजित पवार ने जन सम्मान यात्रा की शुरुआत नासिक से की है। maharashtra के अलग-अलग इलाकों में, शहरों में ये यात्रा जाएगी। अजित पवार जनता से संवाद करेंगे, उन तक अपनी बात पहुंचाएंगे कि उनकी सरकार, महायुति सरकार यानी बीजेपी, एकनाथ शिंदे शिवसेना और ऑफ कोर्स एनसीपी अजित पवार ने क्या-क्या काम किए हैं। उन्होंने एक चीज़ ये भी कही कि लोकसभा चुनाव के दौरान ऑपोजिशन की तरफ से एक झूठा नैरेटिव फैलाया गया कि एनडीए अलायंस जीतती है तो संविधान बदल जाएगा, ये सब चीज़ें हो जाएगी। तो इस बार ऐसा कुछ ना हो, इस बात का हम ध्यान रखेंगे। तो अजित पवार की जन सम्मान यात्रा को भरपूर समर्थन मिल रहा है। इतना ही नहीं, अगर मैं आपको, अ, बस के बारे में बताऊं जिससे अजित पवार ट्रैवल कर रहे हैं, उस बस पर प्रमुखता से महिलाओं की तस्वीर लगाई गई है। माझी लाडली बहन योजना आपको पता ही होगा maharashtra सरकार की, जिससे महिलाएं काफ़ी खुश हैं। तो ये सब बातों को लेकर कि महायुति सरकार क्या कर रही है जनता के लिए, वो जनता की सरकार है, यही संदेश लेकर अजित पवार ने जन सम्मान यात्रा की शुरुआत की है और वो जनता तक पहुंच रहे हैं और इसको अच्छा समर्थन भी मिल रहा है। अंत में मैं बस आप सबसे यही कहूंगा, भगवान ईश्वर गॉड अल्लाह आप सबको सलामत रखे, आप सब अपना ख्याल रखें, सभी को दुआओं में याद रखें। Thank you so much.